हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 4 सितंबर 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप वीडियो का हर एक फैक्ट ध्यान से सुनें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में इंडिया की रैंक क्या है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में इंडिया की रैंक है फोर्टी एट्थ, अड़तालीसवें प्लेस पर है इंडिया इस बार। ऐसा पहली बार हुआ है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में जब इंडिया टॉप 50 कंट्रीज़ की लिस्ट में है। आप याद रखिएगा 2019 में जो रिपोर्ट आई थी उस दौरान इंडिया की रैंक थी फिफ्टी सेकेंड, यानी इंडिया को 4 प्लेसेस का फ़ायदा हुआ है, 4 पायदानों की जंप की है इंडिया ने। आप याद रखिएगा सबसे पहली बार ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2015 में रिलीज़ हुआ था, तब इंडिया की रैंक क्या थी? 81। तब से लेकर आज तक लगातार इंप्रूवमेंट ही हो रहा है और 2020 के ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंडिया की रैंक 48 आ गई है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को टॉप किसने किया है इस बार? तो स्विट्ज़रलैंड फर्स्ट प्लेस पे है इसमें, सेकंड प्लेस पे है आपका स्वीडन और थर्ड प्लेस पे है आपका यूएस। ये टॉप 3 कंट्रीज़ भी याद रखिएगा। इस बार जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 जारी हुआ है उसकी थीम भी है, थीम आप नोट कर लीजिए। थीम है हु विल फिनांस इनोवेशन, ये है थीम। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को जारी कौन करता है? तो WIPO, world intellectual property organisation, Cornell university और इंसीड बिजनेस स्कूल के साथ मिलकर जॉइंटली इसको जारी करता है। वीपो की बात करते हैं, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन 1967 में स्थापना हुई थी इसकी। हेडक्वार्टर इसका जिनीवा स्विट्जरलैंड में है और डायरेक्टर जनरल कौन है? फ्रांसिस ग्यूरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार ऐसा हुआ है पिछले 7 सालों में जब किसी ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में किसी इंडियन ने कोई राउंड जीता है। आपको बताना उनका नाम क्या है। तो पहली बार किसी ग्रैंड स्लैम में लास्ट 7 इयर्स में जीता है सुमित नागपाल जी ने। देखिए ये हैं Sumit Nagpal ji. Recently US open का फर्स्ट राउंड हो रहा था, उस दौरान सुमित नागपाल जी ने यूएस के ब्रैडली क्लेन को हरा दिया। तो आप देखिएगा फर्स्ट राउंड में इन्होंने हरा दिया, लेकिन सेकंड राउंड में यूएस ओपन के डोमिनिक थियन से हार गए। जो आपके डोमिनिक थियन हैं ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं, ऑस्ट्रिया से। तो आप देखिएगा डोमिनिक थियन से हार गए हैं सुमित नांगल जी, जबकि ब्रैडली क्लेन को हरा दिया है। सुमित नांगल जी हरियाणा के झज्जर से बिलोंग करते हैं, तो आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 दिनों तक चलने वाली नेशनल ट्राइबल रिसर्च कॉन्क्लेव, इसका इनॉग्रेशन किसके द्वारा किया गया है? तो 2 दिनों तक चलने वाली नेशनल ट्राइबल रिसर्च कॉन्क्लेव का इनॉग्रेशन किया गया है अर्जुन मुंडा जी, जो कि हमारे ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। देखिए जनवरी 2020 में सबसे पहली बार national tribal research conclave organise हुई थी। इस बार फिर से एडिशन ऑर्गेनाइज हो रहा है 3 से लेकर 4 सितंबर के बीच में, लेकिन इस बार वर्चुअली ये ऑर्गेनाइज हो रही है। जो आपकी नेशनल ट्राइबल रिसर्च कॉन्क्लेव है इसको मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स और साथ ही साथ I I P A, Indian Institute of Public Administration के साथ मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, आप याद रखिएगा। तो national tribal research conclave inauguration हुआ है अर्जुन मुंडा जी द्वारा। पर्पज़ क्या है? पर्पज़ ये है जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उनके लिए नए नए इनोवेशन किए जाएं ताकि उनकी फिनेंशियल कंडीशन और लाइवलीहुड बेहतर की जा सके। तो आप याद रखिएगा। आई आई पी ए यानी Indian Institute of Public Administration, ये नई दिल्ली में है, 1954 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है के शंकर वाजपेयी, रिसेंटली इनका निधन हो गया। आपको बताना है किस सर्विस से रिलेटेड थे? तो K Shankar Vajpayee ji I F S, Indian foreign service से रिलेटेड थे। 1952 बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस के ऑफिसर हैं, ये हैं के शंकर वाजपेयी जी। रिसेंटली इनका निधन हो गया। खास बात क्या है, देखिए अम्बेसडर तो रहे ही है यूएस, पाकिस्तान कई जगह पे, लेकिन जो आपका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड था 2008 से लेकर 2010 तक K Shankar Vajpayee ji national security advisory board के भी चेयरमैन रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन कर्मयोगी किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल द्वारा मिशन कर्मयोगी लॉन्च किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल कौन देख रहा है? हमारे prime minister ji ministry of personnel देख रहे हैं। मिशन कर्मयोगी इसका मेन पर्पज़ है जो फ्यूचर रिलेवेंट, फ्यूचर रिलेवेंट हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं या फिर सिविल सर्वेंट्स हैं उनका निर्माण करना, इसीलिए मिशन कर्मयोगी लॉन्च किया गया है। रिसेंटली कैबिनेट ने इसका अप्रूवल दे दिया है। अगले पाँच वर्षों में टोटल 46 लाख यानी 46 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ पर लगभग 510 यानी 510.86 करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। 2021 से लेकर 2025 तक पाँच वर्षों में 510.86 करोड़ का खर्च किया जाएगा मिशन कर्मयोगी के तहत। तो आप देखिएगा, खास बात यह है टोटल 6 पिलर्स हैं मिशन कर्मयोगी के। रिसेंटली इसका अप्रूवल दे दिया है हमारी कैबिनेट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी सी ए एस यानी bureau of civil aviation security की पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन बन गई हैं? तो recently bureau of civil aviation security की पहली महिला डायरेक्टर जनरल बन गई हैं उषा पाढ़ी जी। ये देखिए आप, ये हैं Usha Padhee ji. Recently bureau of civil aviation security उसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल बन गई हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है राकेश अस्थाना जी को। राकेश अस्थाना कुछ दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था, राकेश अस्थाना जी बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। तो आप देखिएगा, Usha Padhee ji bureau of civil aviation security की पहली महिला डायरेक्टर जनरल बन गई हैं। बात करते हैं bureau of civil aviation security 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत ये कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो अपने सभी डिस्ट्रिक्ट्स में anti electricity theft police station स्थापित करेगी? तो recently UP government, UP government ने अनाउंस किया है कि वो अपने सभी डिस्ट्रिक्ट्स में anti electricity theft police station यानी बिजली चोरी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित करेगी। देखिए कोई नया नहीं है, पहले से ही 63 डिस्ट्रिक्ट्स में स्थापित हैं ये पुलिस स्टेशन। अब इनको 75 डिस्ट्रिक्ट्स, क्योंकि यूपी में 75 डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो उन तक इनको एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो याद रखिएगा यूपी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो anti electricity theft police station स्थापित करेगी सभी डिस्ट्रिक्ट्स में। इसका मेन पर्पस होगा बिजली चोरी को रोकना और बिजली से रिलेटेड सारी कंप्लेन को लॉगिन करना, साथ ही साथ उनका निस्तारण करना। देखिए मैप में ये है यूपी। यूपी क्यों चर्चा में है? दो दिन पहले ही इन्होंने मेजर ध्यानचंद विजय पथ स्कीम लॉन्च की थी। पर्पस क्या था? जितने भी इंटरनेशनल एथलीट हैं यूपी के, उन सबको रोड कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना, उनके घरों को रोड कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना। खास बात यह है कि इस बार जो मनरेगा के तहत एम्प्लॉयमेंट दिया गया है उसमें यूपी ने टॉप किया है। टोटल 18 करोड़ लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया है मनरेगा के तहत। यूपी के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ जी। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और यूपी में एकमात्र नेशनल पार्क है Dudhwa national park. Next question है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टेक्सटाइल सेक्टर पर कोऑपरेशन के लिए किस कंट्री के साथ MOU, memorandum of understanding sign किया है? तो रिसेंटली टेक्सटाइल सेक्टर पर कोऑपरेशन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जापान के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है। इसमें क्या होगा? इंडियन टेक्सटाइल जो है उसकी क्वालिटी और टेस्टिंग को और बेहतर किया जाएगा ताकि जापान को एक्सपोर्ट बढ़ाया जा सके। तो इसके लिए जापान और इंडियन गवर्नमेंट ने आपस में एमओयू साइन कर लिया है। जापान में एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है निसेकन, निसेकन क्वालिटी इवोल्यूशन सेंटर। ये टेक्सटाइल सेक्टर में काम करता है। ये जो है इंडिया के टेक्सटाइल की क्वालिटी को बेहतर करने के लिए काम करेगा। तो आप देखिएगा जापान और इंडिया के बीच में टेक्सटाइल सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए एमओयू, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन हुआ है। जापान की बात करें तो आप ये देखिए मैप में जापान चर्चा में क्यों है? क्योंकि जापान के यंगेस्ट और longest serving prime minister Shinzo Abe ने रिजाइन कर दिया है। तो आप ये देखिएगा कैपिटल जापान की है टोक्यो, करेंसी क्या है जापान की? येन। जापान की संसद का नाम आप नोट कर लीजिएगा, डायट है इसकी संसद का नाम। और जापान के एम्पेरर कौन है? नरोहितो, इससे पहले अकीहितो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली वाटर हीरोज कॉन्टेस्ट 2.0 अनाउंस किया गया है। आपको बताना है जो वाटर हीरोज कॉन्टेस्ट 2.0 होगा इसमें जो विनर्स होंगे उनको कितने का कैश प्राइस दिया जाएगा। तो जो विनर्स होंगे वाटर हीरोज कॉन्टेस्ट 2.0 के उनको 10,000 का कैश प्राइस दिया जाएगा। रिसेंटली हमारी जल शक्ति मिनिस्ट्री ने वाटर हीरोज कॉन्टेस्ट 2.0 लॉन्च कर दिया है। 1 सितंबर से लॉन्च कर दिया है ये और आगे आने वाले दिनों तक चलेगा।
पर्पस क्या है? वाटर कंजर्वेशन को बढ़ावा देना और वाटर मैनेजमेंट के विषय में लोगों को अवेयर करना। इसके तहत माई जी ओ वी प्लेटफॉर्म पे एक क्विज जो है लॉन्च की जाएगी। उस क्विज को जीतने वालों को ये कैश प्राइस दिया जाएगा टेन थाउजेंड रुपीज़ का, आप याद रखिएगा। इस समय जल शक्ति मिनिस्टर कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत जी, कोरोना पॉजिटिव हैं, एडमिट हैं। Next question, entrepreneurs in residence programme पर ब्रोशर्स को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो recently department of science and technology ने एंटरप्रेन्योर्स इन रेजिडेंस प्रोग्राम पर ब्रोशर्स यानी पैम्फलेट्स जारी किए हैं। रिसेंटली वेंचर करके एक कंपनी है जो कि department of science and technology के साथ मिलकर एंटरप्रेन्योर्स सॉरी निधि प्रोग्राम पर एक वेबिनार ऑर्गेनाइज कर रही थी। Nidhi, N I D H I, Nidhi मतलब national initiative for developing and harnessing innovations. ये programme department department of science and technology का प्रोग्राम है। इसी प्रोग्राम पर एक वेबिनार ऑर्गेनाइज किया गया था department of science and technology और वेंचर कंपनी द्वारा। तो उस दौरान department of science and technology ने एंटरप्रेन्योर्स इन रेजिडेंस प्रोग्राम पर कुछ ब्रोशर्स लॉन्च किए। इन ब्रोशर्स में ये बताया गया है कि कैसे इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाए रेजिडेंस यानी रेजिडेंशियल सेक्टर में। तो आप देखिएगा, क्या एंटरप्रेन्योर्स इन रेजिडेंस प्रोग्राम पहली बार इंडिया में लॉन्च किया गया है? नहीं, इससे पहले यूक्रेन में भी लॉन्च किया जा चुका है। तो आप देखिएगा entrepreneurs in residence programme department of science and technology का प्रोग्राम है, सबसे पहले यूक्रेन में लॉन्च किया गया था। और निधि प्रोग्राम का फुल फॉर्म याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने जियोलॉजी और मिनरल रिसोर्स के सेक्टर में यानी फील्ड में कोऑपरेशन के लिए किस कंट्री के साथ एमओयू पर साइन किया है? तो जियोलॉजी और मिनरल रिसोर्स की फील्ड में कोऑपरेशन के लिए इंडिया ने फिनलैंड के साथ एमओयू मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है। आप याद रखिएगा, जियोलॉजी और मिनरल रिसोर्स के सेक्टर में अब दोनों कंट्रीज मिलकर साथ में काम करेंगी। तो देखिए, एमओयू तो काफ़ी पहले साइन हो गया था फिनलैंड और इंडिया के बीच में, लेकिन कैबिनेट ने अप्रूवल अब दिया तो इसलिए वापस चर्चा में आ गया। तो आप रखिएगा, फिनलैंड और इंडिया ने जियोलॉजी और मिनरल रिसोर्स पर एमओयू साइन किया है। बात करते हैं फिनलैंड की, तो यहाँ आप मैप में देख लीजिए, फिनलैंड कैपिटल है इसकी हेलसिंकी, करेंसी है इसकी यूरो, और प्राइम मिनिस्टर कौन है? सना मरीन। जब बनी थी तो यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थी वर्ल्ड की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेस एक्स ने रिसेंटली एक अर्थ इमेजिनरी सैटेलाइट यानी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है। आपको बताना है स्पेस एक्स के फाउंडर एंड सीईओ कौन है? तो स्पेस एक्स के फाउंडर एंड सीईओ हैं एलॉन मस्क। ये हैं एलॉन मस्क। स्पेस एक्स और टेस्ला मोटर दोनों के फाउंडर एंड सीईओ हैं एलॉन मस्क। देखिए, पहली बार किसी प्राइवेट कंपनी ने अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट यानी भू अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया है, इसीलिए ये चर्चा में था। तो आप याद रखिएगा, स्पेस एक्स ने अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है, जिसके फाउंडर एंड सीईओ हैं एलॉन मस्क। एलॉन मस्क इसलिए भी चर्चा में हैं क्योंकि रिसेंटली ये वर्ल्ड के थर्ड रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं। मार्क जुकरबर्ग जो कि फेसबुक के फाउंडर हैं, उनको पीछे छोड़ते हुए एलॉन मस्क दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के नए सीएमडी यानी चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो रिसेंटली हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के नए सीएमडी अपॉइंट हुए हैं हेमंत खत्री जी। आप यहाँ देखिए, ये हैं हेमंत खत्री जी, यही हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के नए सीएमडी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट हो गए हैं। हेमंत खत्री जी ने किसको रिप्लेस किया है? तो एल वी शरत बाबू को इन्होंने रिप्लेस कर दिया है। अगर बात करें हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की, तो ये डिफेंस मिनिस्ट्री के तहत कार्य करता है। 1941 में स्थापना हुई थी हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की और कहाँ स्थित है? विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 के दौरान जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं उनमें सबसे ज़्यादा डेट बर्डन ब्राज़ील, इंडिया और साउथ अफ्रीका पर होगा। आपको बताना है ये रिपोर्ट किसने, किसके द्वारा जारी की गई है। तो रिसेंटली मूडीज़ इन्वेस्टर सर्विस ने एक रिपोर्ट जारी की है, उसमें बताया है जितनी भी ग्लोबल इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं उन सभी में 2021 के दौरान सबसे ज़्यादा कर्ज होगा ब्राज़ील, इंडिया और अफ्रीका पे। तो आप देखिएगा ये तीन कंट्रीज़ का नाम और मूडीज़ इन्वेस्टर सर्विस की रिपोर्ट। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन क्राइसिस चल रहा है, अभी ही इंडिया सबसे ज़्यादा कर्ज, कर्ज ले चुका है। मैं बता दूं जितने भी मार्केट बारोइंग ली गई हैं कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के दौरान, सबसे ज़्यादा मार्केट बारोइंग ली गई है तमिलनाडु के द्वारा। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए मूडीज़ ने ये कहा है कि 2021 में सबसे ज़्यादा कर्ज का भार होगा ब्राज़ील, इंडिया और साउथ अफ्रीका पे। मूडीज़ की बात करें तो मूडीज़ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। इसके सीईओ कौन है? Raymond W McDaniel. Next question है, कॉमनवेल्थ स्पोर्ट फेडरेशन को किस कंट्री द्वारा दोबारा ज्वाइन कर लिया गया है? तो रिसेंटली मालदीव ने कॉमनवेल्थ स्पोर्ट फेडरेशन को दोबारा ज्वाइन कर लिया है। 2018 में मालदीव ने कॉमनवेल्थ और उसके सभी सेगमेंट से, यानी जितनी भी पार्ट थे उससे, तो खुद को बाहर कर लिया था पूरी तरह से। बाद में अब धीरे धीरे मालदीव, कुछ समय पहले कॉमनवेल्थ को ज्वाइन किया, अब कॉमनवेल्थ स्पोर्ट फेडरेशन को भी मालदीव ने ज्वाइन कर लिया है। तो आप देखिएगा, बात करते हैं मालदीव की, तो ये है मैप में मालदीव, कई सारे आर्किपेलागो हैं। ये श्रीलंका के साउथ वेस्ट में है, आप देख लीजिएगा। कैपिटल है माले, करेंसी क्या है? रुफियाह, रुफियाह है इसकी करेंसी, आप देखिएगा। इसके प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सालेह और संसद का नाम है मजलिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the big thoughts of little love, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो the big thoughts of little love book लिखी गई है करण जौहर द्वारा। ये करण जौहर के दो जुड़वा बच्चे हैं, उन्हीं पर आधारित ये बुक है, the big thoughts of little love. Karan Johar की एक बायोग्राफी है, उसका नाम क्या है? एन अनसुटेबल बॉय। तो आप देख सकते हैं क्यों इस बायोग्राफी का नाम एन अनसुटेबल बॉय लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर द्वारिकानाथ कोटनिस का स्टैचू किस कंट्री में इनॉग्रेट किया जाएगा? तो डॉक्टर द्वारिकानाथ कोटनिस इनका स्टैचू चाइना में इनॉग्रेट किया जाएगा कुछ समय बाद। जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था यानी वर्ल्ड वॉर सेकेंड, उस दौरान जापान ने चाइना पे अटैक किया था और बड़े-बड़े केमिकल के इंजेक्शन लेके लोगों को मारते थे। उस दौरान हमारे इंडिया से पांच डॉक्टर्स की एक टीम गई थी जिसको लीड कर रहे थे डॉक्टर द्वारिकानाथ कोटनिस। ये गुजरात से बिलोंग करते हैं और बहुत बेहतरीन ट्रीटमेंट किया था, इसलिए चाइना में आज भी इनकी बहुत रिस्पेक्ट की जाती है। चाइना का कोई भी लीडर अगर इंडिया आता है तो गुजरात जरूर जाता है डॉक्टर द्वारिकानाथ कोटनिस के घर। तो आप देखिएगा डॉक्टर द्वारिकानाथ कोटनिस का स्टैचू चाइना में इनॉग्रेट किया जा रहा है। यह है मैप में चाइना। वर्ल्ड की first digital currency DCEP China में ही लॉन्च की गई, digital currency for electronic payment. China की बात करें तो कैपिटल आप सभी को पता है, करेंसी क्या है रेनमिनबी। प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग। और इस समय जो लद्दाख में इशू चल रहे हैं तो ब्लैक, ब्लैक स्पॉट करके एक पॉइंट है पेंगोंगसो लेक के पास लद्दाख में ब्लैक स्पॉट पॉइंट है, वहाँ पे इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ फिर से हो गया है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, अपिको मूवमेंट यानी अपिको आंदोलन किस स्टेट में स्टार्ट हुआ था या लॉन्च हुआ था? तो अपिको आंदोलन ये लॉन्च हुआ था कर्नाटक में। देखिए चिपको आंदोलन उत्तराखंड में लॉन्च हुआ था और उसी के जैसा सेम आंदोलन कर्नाटक में लॉन्च हुआ था, जिसका नाम था अपिको आंदोलन। इसका भी मेन पर्पस ये था कि जो पेड़ होते हैं यानी ट्रीज, उनको कटने से रोका जाए। तो आप देखिएगा अब ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली जो ministry of human resource and development थी, अब एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गई है, उसका एक भारत श्रेष्ठ भारत इनिशिएटिव है। उसके तहत उत्तराखंड और कर्नाटक को पेयर स्टेट्स का दर्जा दिया गया है। अब आप सारे पेयर स्टेट मत याद रखिएगा, आप जिस स्टेट में रहते हैं उसका पेयर स्टेट आपको जरूर पता होना चाहिए एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान में। तो ministry of human resource development या फिर एजुकेशन मिनिस्ट्री की पहल है ये। रिसेंटली यूके और कर्नाटक को पेयर स्टेटस प्रोवाइड किया गया है। अपिको और चिपिको आंदोलन आप जरूर याद रखें। बात करते हैं कर्नाटक की, तो ये है मैप में कर्नाटक। इंडिया की फर्स्ट रो रो ट्रेन कर्नाटक से ही रिलीज़ की गई थी, आपको पता होगा। उसके अलावा इंडिया का first toy manufacturing cluster Karnataka के कोप्पल में स्थापित किया जा रहा है, कल ही हम लोगों ने पढ़ा था। कर्नाटक के सीएम हैं बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर हैं बज्जू भाई वाला। ये हैं प्रीवियस वीडियो के क्वेश्चन और ये हैं आज की वीडियो से क्वेश्चन। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।